हेलो दोस्तों, जैसा कि आप इस वीडियो के अंदर देख रहे हैं, ये बी एस सिक्स का एक वॉल्व है जिसको exhaust throtal valve कहा जाता है। दोस्तों, इसके बारे में मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि ये बी एस सिक्स के अंदर क्यों लगाया गया है। आप इस वॉल्व को बी एस फोर गाड़ियों में नहीं देखे होंगे, ये बी एस सिक्स में ही लगाया गया है। इस वॉल्व को क्यों लगाया गया है, इसका रीज़न ये है दोस्तों कि बी एस सिक्स के इंजन को गर्म करने के लिए ये जो वॉल्व है इसको लगाया गया है। अब बी एस सिक्स का इंजन, भाई गर्म तो बी एस फोर का भी इंजन होता है, बट बी एस सिक्स के इंजन को जल्दी गर्म करने के लिए इस वॉल्व को लगाया गया। वो कैसे गर्म होता है जल्दी? वो गर्म ऐसे होता है दोस्तों कि जब गाड़ी स्टार्ट की जाती है तो अंदर के जो गैसेस होते हैं इस वॉल्व के थ्रू उनको रोका जाता है। वो जो हीट गैसेस निकलती है इस वॉल्व के थ्रू उस गैसेस को होल्ड किया जाता है, और जब गैसेस इंजन के अंदर होल्ड होती है दोस्तों तो इंजन जल्दी हीट होता है और जिससे सारे प्रोसेस शुरू हो जाते हैं। तो दोस्तों इसलिए इस वॉल्व को बी एस सिक्स के अंदर लगाया गया है। अब बी एस सिक्स के अंदर दो वॉल्व लगाए गए हैं। ये जो वॉल्व है ये exhaust throtal valve है दोस्तों। ये टर्बो चार्जर बी एस सिक्स में जहाँ पर टर्बो चार्जर लगता है उससे पहले इस वॉल्व को लगाया जाता है। इस वॉल्व में दो क्लैंप लगते हैं दोस्तों। वो क्लैंप को अगर अपन अच्छे से नहीं बैठाएंगे तो इसका एयर लीक होगा, इसलिए उस क्लैंप को अच्छे से बैठाना होता है और इस वॉल्व को इसलिए उस जगह पर लगाया गया है। एंड दूसरा जो वॉल्व बी एस सिक्स के अंदर लगता है दोस्तों वो है intake throtal valve. इससे पहले जो वॉल्व मैंने आपको दिखाया वो exhaust throtal valve था और ये है intake throtal valve. इसका भी वही काम है जो बी एस सिक्स में exhaust throtal valve का है। इसलिए ये नई चीज़ें बी एस सिक्स में लाई गई है ताकि जल्दी से जल्दी सारे प्रोसेस शुरू हो सकें और इंजन जल्दी से जल्दी हीट हो सके दोस्तों, इसलिए इस वॉल्व को लगाया गया है। इससे हीट गैस को कंट्रोल करके बी एस सिक्स के इंजन को जल्दी से जल्दी गर्म किया जाता है दोस्तों। ये intake throttle valve engine के लेफ्ट साइड में अपर में लगता है, intake throttle valve intake के प्लेस पे है ना। और exhaust throtal valve का प्लेस तो मैंने आपको बता ही दिया कि exhaust throtal valve कहाँ लगता है। और ये इसका बहुत अहम रोल है बी एस सिक्स के अंदर, इसलिए इसके बारे में भी जानना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, जिसका डिटेल मैंने आपको दिया है। ये intake throtal valve जो है दोस्तों, इसका भी वही काम है जो exhaust throtal valve का है। तो इसी तरीके से ये दोनों वॉल्व की जानकारी कंप्लीट होती है दोस्तों। Thank you.